दोस्तों, शुरुआत इसके पॉट सिलेक्शन से करते हैं आज के वीडियो की। इसके लिए इतना छोटा पॉट नहीं लेना है आपको। आप इसे अगर हो सके तो ज़मीन में ही लगाइए। अगर आपके पास ज़मीन नहीं है तो बड़े आकार की ग्रो बैग या फिर गमले में लगाइए, लेकिन हो सके तो ज़मीन में लगाइए, क्योंकि यह बहुत बड़ा पौधा होता है। गमले में भी इससे आप सब्जी हार्वेस्ट कर सकते हैं, लेकिन ज़मीन वाला पौधा और गमले वाला इसमें फ़र्क तो रहेगा ही, इसलिए हो सके तो ज़मीन में लगाइए। और आप मेरी तरह ही पौधे के शौकीन हैं तो इसे गमले में भी लगा सकते हैं, लेकिन गमला बड़ा लीजिए। पॉटिंग मिक्स के बारे में मैं आपको आगे बताता हूँ। दोस्तों, यह सीड लाल हदगा नामक सब्जी के पौधे के हैं। यह सब्जी खाने में बहुत ही टेस्टी होती है। सफ़ेद वाला हदगा प्लांट होता है वह बहुत ही कॉमन है, लेकिन ये जो रेड वाला पौधा है यह बहुत रेयर वैरायटी है। वीडियो के अंत में मैंने इसके कुछ फोटो भी डाले हैं और इसके पौधे का फोटो देखने के लिए और पूरा वीडियो देखने के लिए डिस्क्रिप्शन में एक लिंक है, उसके ऊपर आप जा सकते हैं। इसे बीजों से लगाना बहुत ही आसान है। आप जो ये देख रहे हैं यह मैंने बीजों से लगाए हुए लाल रंग के हदगा के पौधे हैं। ये देखिए कितनी कॉम्पैक्ट ग्रो हुए हैं। मैं एक्सपेरिमेंट कर रहा था कि इसका ग्रोइंग रेट कैसा होता है, तो फिर बीज देने में आसानी होगी, लेकिन ये सारे के सारे बीज ही उगाए। अब चलो इसकी पॉटिंग मिक्स के बारे में बात करते हैं। इसे लगाने के लिए मैंने 30% तक नॉर्मल गार्डन सॉइल ही ली है। उसके बाद 25% मैंने काउडंग कंपोस्ट लिया है। आप Varmi compost और किचन वेस्ट कंपोस्ट भी ले सकते हैं। और 5% मैंने इसके अंदर सैंड ली है। इस हदगा की एक खासियत देखिए दोस्तों, यह लाल कलर के ये जिसे हम स्टेम बोल सकते हैं उससे ही उगता है। देखिए सभी का रंग लगभग लाल है। यह एक पहचान की खून होती है कि यह लाल हदगा के ही पौधे हैं। देखिए लाल, फिलहाल कुछ सीड अभी जर्मिनेट हो रहे हैं। इसके अंदर देखिए पत्ते भी आ गए हैं। अब मैं इसे निकाल कर अलग-अलग ग्रो बैग में लगाने वाला हूँ। बहुत सारे पौधे मेरे पास मल्टीप्लाई हुए हैं। अगर आपको इसके बीज चाहिए तो व्हाट्सएप के डिस्क्रिप्शन में एक व्हाट्सएप ग्रुप का भी लिंक है, उस ग्रुप को आप ज्वाइन कीजिए और उधर आप मुझे मैसेज कीजिए। मैं इसके सीड पूरे भारतवर्ष में आप कहाँ भी हो उधर मैं आपको भेज दूंगा।
इसका ग्रोथ रेट बहुत ही तेज होता है, वो यह बहुत तेज़ी से ग्रो करता है। आपको आश्चर्य लगेगा, ये लगभग तेरह से चौदह दिन के ही पौधे हैं। इसकी उम्र इतनी ही है, इससे ज़्यादा नहीं है। इनका ग्रोथ रेट बहुत अच्छा होता है। सीड लगाने के बाद आप एक दो बार इसे फंगिसाइड वाला पानी दे दीजिए। और एक विशेष और ख़ास बात जो आप कभी ना भूले, हम्म, हादगा के जो सीड होते हैं ना दोस्तों, इसके अंदर कीट कीड़े मकोड़े लगना ये बहुत ही आम बात है। और अगर हम सीड अब हार्वेस्ट करें और लगभग छः महीने एक साल के बाद लगाए तो इसका ग्रोइंग रेट बहुत ही कम होता है। इसलिए सीड लगाते समय हमेशा फ्रेश ही सीड लगाने चाहिए। पुराने सीड लगाने से इतना बढ़िया ग्रोथ रेट आपको कदापि नहीं मिलेगा। ये देखिए, मैंने फ्रेश सीड लगाए थे, मुझे लगा कुछ उगेंगे कुछ नहीं, लेकिन सारे के सारे उगाए। इसलिए आप भी ध्यान रखिए, अगर आप मेरे यहाँ से लेंगे तो मैं आपको फ्रेश ही सीड दे दूँगा, लेकिन कहीं और जगह से भी ले लेंगे तभी आप यह ध्यान रखिए कि सीड्स हमेशा फ्रेश होने चाहिए और हेल्दी सीड होने चाहिए। अगर पुराने सीड लेंगे तो ऐसी खुशी आपको नहीं मिलेगी। चलिए तो फिर मिलते हैं फिर कहीं दी फिर किसी दिन किसी नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए gardening करते रहिए, खुश रहिए। Happy gardening.